नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की सीरीज में बहुत दिन से कोई वीडियो अपलोड नहीं हुई थी, तो यहाँ पे वर्ल्ड वर्ल्ड बैंक के बारे में बताऊंगा और बेसिकली आपको World Bank Group के बारे में बताऊंगा। World Bank Group के अंदर पांच एजेंसीज हैं और उन पांच एजेंसीज में अगर आप दो एजेंसीज को मिला दो, जिसमें एक है international bank for reconstruction and development जिसको बोला जाता है IBR, और दूसरी इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन जिसको आप बोलते हो IDA, तो IDA plus IBRD मिलके बनाते हैं वर्ल्ड बैंक। हालांकि ओवरऑल अगर आप ग्रुप देखोगे तो पांच ऑर्गेनाइजेशन मिलके कहलाते हैं World Bank Group. इनकी Membership कैसे डिसाइड होती है, क्या काम करते हैं, इंडिया के रिस्पेक्ट में वर्ल्ड बैंक का क्या रोल है, किस बेसिस पे वर्ल्ड बैंक को क्रिटिसाइज किया गया है, और जब ये वर्ल्ड बैंक बना 1944 में ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस के बाद, उसके बाद से लेके आज तक इस वर्ल्ड बैंक ने बदलती कंडीशंस के हिसाब से क्या अपने आप को बदलने की कोशिश की, इन सब पॉइंट्स को हम लोग इस वीडियो में खंगालने वाले हैं। तो बेसिक इंट्रोडक्शन देखें तो ये एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो कि लोन प्रोवाइड करता है और ग्रांट प्रोवाइड करता है। किसको? Governments of low and middle income countries को, for the purpose of pursuing capital projects. Capital projects क्यों? क्योंकि कैपिटल प्रोजेक्ट्स कहीं ना कहीं एम्प्लॉयमेंट पैदा करते हैं, कहीं ना कहीं इक्विटेबल ग्रोथ को आगे लेके जाते हैं। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, इंडिया में मान लीजिए जयपुर में कोई हाईवे बन रहा है या फिर मान लीजिए पटना में कोई ब्रिज बन रहा है, तो इस प्रकार के प्रोजेक्ट्स को फंड करने के लिए वर्ल्ड बैंक से लोन आता है। तो जब ये प्रोजेक्ट्स बन रहे होते हैं तो कहीं ना कहीं लोगों को रोजगार मिलता है, और जब ये बन जाते हैं तो ये एक पब्लिक पर्पस को सर्व करते हैं। तो उस इलाके का इंफ्रास्ट्रक्चर, ट्रांसपोर्ट वगैरह सुधरेगा, तो ओवरऑल लोगों के रहने के पैरामीटर सुधरेंगे, लोग जल्दी एक जगह से दूसरी जगह जा पाएंगे, उसके बहुत से आफ्टर इफेक्ट्स होते हैं। तो इस प्रकार के प्रोजेक्ट्स को वर्ल्ड बैंक फाइनेंस करता है लो और मिडिल इनकम कंट्रीज में। दो तरीके फाइनेंस करता है, एक तो ग्रांट देके, ग्रांट मतलब पैसा फ्री में दे दिया वापस नहीं लेंगे, लोन मतलब पैसा दिया है तो लोन वापस लेंगे, साथ साथ उसके ऊपर थोड़ा ब्याज भी लेंगे। हालांकि वर्ल्ड बैंक जब भी पब्लिक पर्पस के लिए कोई लोन देता है ब्याज थोड़ा कम ही होता है। जैसा कि मैंने बताया कि IDA और IBRD मिला दो तो बन जाता है वर्ल्ड बैंक। हालांकि इस World Bank Group में पांच अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन है, उसको भी हम लोग देखेंगे। वर्ल्ड बैंक का अभी के लिए गोल क्या है? Reduction of poverty. अब अगर आप बात करो, वर्ल्ड बैंक एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन क्या होता है? ये एक ऐसा इंस्टीट्यूशन होता है जहां पे एक से ज्यादा कंट्री इन्वॉल्व है, और जब एक से ज्यादा कंट्री इन्वॉल्व होती हैं तो वो एक इंटरनेशनल लॉ पे चलता है और उस इंटरनेशनल लॉ को वो सारी की सारी कंट्रीज मानती हैं। तो प्रॉब्लम ये है कि इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में शेयर होल्डर्स होते हैं, मतलब उस इंस्टीट्यूशन को अलग-अलग सरकारें ओन करती हैं। उस इंस्टीट्यूशन को जो सरकार ज्यादा ओन करेगी वो अपने फेवर में कुछ नए लॉज बना सकती है और उन लॉज को कम शेयर होल्डर वाली कंट्रीज को भी मानना पड़ेगा, जिसके चलते कम शेयर होल्डर वाली कंट्रीज के अगेंस्ट में कुछ डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है। वर्ल्ड बैंक में भी ये टेंडेंसी देखने को मिली है, आगे डिस्कस करेंगे।
हिस्ट्री की बात की जाए तो 1944 में ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस बना, जहाँ पे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड बना और वर्ल्ड बैंक भी बना। जब शुरुआत में बना था इसको IBRD बोला गया था, वर्ल्ड बैंक तो इसका लेटेस्ट नाम है। वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट की बात की जाए तो नॉर्मली ये एक अमेरिकन है। वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ दोनों के हेडक्वार्टर्स वॉशिंगटन डीसी में है। माउंट वॉशिंगटन होटल का जो गोल्ड रूम है वहाँ पे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और वर्ल्ड बैंक दोनों को एस्टैब्लिश किया गया था। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस वीडियो को, इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए। मुझे हेल्प करने के लिए आप ज्वाइन बटन दबा के चैनल के मेंबर ही बन सकते हैं। एनसीईआरटी सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक polity, history, economy, science, geography सबकी वीडियोस मैंने आपके लिए बना रखी है, बहुत सी बची हुई हैं, धीरे धीरे करके जितना मुझे समय मिल रहा है मैं बना रहा हूँ। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ के लिए। अब अगर आप बात करो तो बहुत सी कंट्रीज रिप्रेजेंटेड हैं ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस में। देखिए, although many countries were represented at the Bretton Woods Conference, United States and United Kingdom were the most powerful in attendance and dominated the negotiations. 1944 में जब वर्ल्ड बैंक बना, उस समय पे जो नेगोशिएशंस चल रहे थे वर्ल्ड बैंक को बनाने के लिए, यूरोप तो पूरा तबाह हो चुका था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के खत्म पे। यूरोप में केवल एक कंट्री थी, यूनाइटेड किंगडम इंग्लैंड, जिसके पास अभी भी थोड़ी फाइनेंशियल पावर थी और यूएस तो थी ही ताकतवर। तो ये दो कंट्रीज ने मेन नेगोशिएशंस में रोल प्ले किया। वर्ल्ड बैंक की बनाने की वजह क्या थी कि ये जो यूरोपियन कंट्रीज हैं जो बिल्कुल बर्बाद हो चुकी हैं, इनको कहीं ना कहीं आप लोन दो, क्योंकि उस समय पे ये जो यूरोपियन कंट्रीज थी वो लो इनकम कैटेगरी में आ चुकी थी, तो इनको टेम्परेरी लोन दो ताकि ये कॉमर्शियली काम कर सकें। बेसिकली कॉमर्शियल लोन तो इनको मिलना नहीं था, ये कंट्रीज इस हद तक तबाह हो चुकी थी। प्लस 1945 के समय पे एक बात तो क्लियर थी कि भाई यूनाइटेड नेशंस के आने के साथ साथ एक नया इंटरनेशनल इंटरफेस आने वाला था, तो आगे आने वाले समय में बहुत सी कंट्रीज को आज़ादी मिलने वाली थी, ये सबको पता था। तो बाद में जो भी लो इनकम कंट्रीज या थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज सामने आएँगी उनकी भी मदद करेगा वर्ल्ड बैंक, ये बात बोला गया। तो वर्ल्ड बैंक एक्चुअली में इनिशिएट हुआ था as IBRD, International Bank for Reconstruction and Development, international financial institution की तरह बना था 1944 में। हेडक्वार्टर्स इसके वॉशिंगटन डीसी में है और वर्ल्ड बैंक ग्रुप की मेन लेंडिंग आर्म है ये। किसको लोन देता है? मिडिल इनकम डेवलपिंग कंट्रीज को लोन देता है। इनिशियल मिशन क्या था इसका? To finance the reconstruction of European Union devastation by war two, finance the reconstruction of European nations devastated by World War two. तो वर्ल्ड वॉर टू में यूरोपियन नेशंस बर्बाद हो गए थे, इनको रिकंस्ट्रक्ट करना। तो भाई कॉमर्शियल ग्रेड या कंसेशनल फाइनेंसिंग देना सोवरेन स्टेट्स को, ताकि ये अपने transportation, infrastructure, education, domestic policy, environmental consciousness, energy investment, health care, access to food and potable water and access to improved sanitation, ये सब कर सकें। ये वर्ल्ड बैंक अभी के लिए कर रहा है। यूरोप तो रिकंस्ट्रक्ट हो गया। आज की डेट में यूरोप डेवलप्ड फॉर्म में हमारे सामने आता है, लेकिन अफ्रीका की कंट्रीज, एशिया की कंट्रीज, साउथ ईस्ट एशिया की कंट्रीज, साउथ अमेरिका की कंट्रीज जो आज भी गरीब हैं, बर्बाद हैं बहुत सारी जगहों पे, उनके लिए इन सब डोमेन्स में पैसा प्रोवाइड करना उधार पे या ग्रांट की तरह वर्ल्ड बैंक का काम है। ठीक है भाई, world bank basically sovereign government को फाइनेंस करती है या उन प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करती है जिसकी गारंटी सोवरेन गवर्नमेंट्स देते हैं। तो अगर इंडिया में कोई प्रोजेक्ट फाइनेंस कर रहा है वर्ल्ड बैंक, तो जब तक हमारी केंद्र सरकार इस बात की गारंटी नहीं देगी कि हाँ भाई हम आपको पैसा लौटाएँगे, तब तक वर्ल्ड बैंक की तरफ से पैसा नहीं आएगा। और वर्ल्ड बैंक बेसिकली उन मिडिल इनकम कंट्रीज को ज्यादा पैसा देती है जहां पे पर कैपिटा इनकम 1026 डॉलर से 12,475 डॉलर पर ईयर तक है। आपसे एक सवाल है, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए इंडिया में पर कैपिटा इनकम डॉलर्स में अभी के लिए क्या चल रही है। इस कैटेगरी में कौन-कौन सी कंट्रीज आती हैं? 1000 से 12000 डॉलर प्रति ईयर की कैटेगरी में इंडोनेशिया, इंडिया और थाईलैंड। ठीक है भाई, यहाँ पे इस तरीके की कंट्रीज में ज्यादातर फॉरेन इन्वेस्टमेंट और लार्ज इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग प्रोजेक्ट्स बनना है। देखिए डेवलप्ड वर्ल्ड तो ऑलरेडी डेवलप हो चुका है, वहां पे डेवलपमेंट की उतनी जरूरत नहीं है। जो डेवलपिंग वर्ल्ड है वहां स्कोप ज्यादा है। प्लस एशिया, अफ्रीका इस टाइप की जो कंट्रीज हैं यहाँ पे आबादी भी ज्यादा है, तो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का स्कोप भी बहुत ज्यादा है। तो बहुत सारे कॉर्पोरेट्स और बहुत सारे आप कहते हैं ना कि फ्यूचर की प्रोजेक्शंस इन कंट्रीज के साथ जोड़ी जाती है, तो वर्ल्ड बैंक की इन्वेस्टमेंट में एक कॉमर्शियल एलिमेंट भी आ जाता है कि हाँ भाई यहाँ पैसा लगाओगे तो पैसा बाद में निकल ही आएगा। और उससे भी बड़ी बात ये जो मिडिल इनकम कंट्रीज हैं यहाँ दुनिया की 70% आबादी रहती है, तो अगर आप यहाँ पे पैसा पंप इन करोगे तो इकोनॉमिक ग्रोथ होगी और उस इकोनॉमिक ग्रोथ से इन गरीब लोगों को बेनिफिट होगा, तो इसलिए भी वर्ल्ड बैंक यहाँ पे पैसा डालता है। फिर नेक्स्ट आ जाते हैं इंटरनेशनल डेवलपमेंट इंस्टीट्यूशन पे। अब ये जो इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन है ये भी एक इंटरनेशनल फाइनेंस इंस्टीट्यूशन है, कंसेशनल लोन्स और ग्रांट्स देता है दुनिया की जो पुअर कंट्रीज है उनको। World Bank Group का एक पार्ट है, इसके हेडक्वार्टर्स भी वॉशिंगटन डीसी में 1960 में बना था। International bank for reconstruction and development को कॉम्प्लीमेंट करने के लिए, मदद करने के लिए, ताकि डेवलपिंग कंट्रीज को लेंड किया जा सके, खासकर उन कंट्रीज को जिनकी लोएस्ट ग्रॉस नेशनल इनकम है, जिनकी क्रेडिट वर्दीनेस थोड़ी सी ट्रबल्ड है, जिनकी पर कैपिटा इनकम बहुत कम है, बट उनको आप छोड़ तो नहीं सकते ना, मदद तो करनी है ना। तो ये इसीलिए इंटरनेशनल डेवलपमेंट इंस्टीट्यूशन है दुनिया की सबसे गरीब कंट्रीज की मदद करने के लिए। 173 इसके शेयर होल्डर नेशंस हैं, ठीक है ना भाई। IDA का एम है कि पॉवर्टी कम करेंगे बाय प्रोवाइडिंग लोन्स, जिनको आप क्रेडिट बोल सकते हैं, ग्रांट्स फॉर प्रोग्राम, उन प्रोग्राम्स को जिससे इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ेगी, इनइक्वालिटी कम होगी और लोगों के रहने के जो हालात हैं वो इंप्रूव करेंगे। IDA one of the largest source है असिस्टेंस का, किसका? दुनिया के 75 सबसे पुअर कंट्रीज का, जिसमें 39 तो अफ्रीका में ही है। इन कंट्रीज में सोशल सर्विसेज को प्रोवाइड करने में, कई सारी कंट्रीज में सोशल सर्विसेज को प्रोवाइड करने में एकमात्र जो एजेंसी निकल के आती है वो है इंटरनेशनल एजेंसी IDA। IDA बहुत सारी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज में एक रोल प्ले करती है, चाहे इक्वलिटी को प्रमोट करना हो, इकोनॉमिक ग्रोथ को, जॉब क्रिएशन को, हायर इनकम्स को, बेटर लिविंग को, ठीक है ना।
तो आगे बात करें तो टोटल World Bank Group की बात कर लीजिए। जैसा कि मैंने आपको बताया IBRD IDA को मिला लो बन जाता है वर्ल्ड बैंक। वैसे वर्ल्ड बैंक में पाँच बैंक्स हैं, international bank for reconstruction and development और इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन, दोनों को हमने देखा। फिर इंटरनेशनलfinancecorporation, भाई इन्वेस्टमेंट एडवाइस और एसेट मैनेजमेंट, तो जो हाई फाई टाइप के काम होते हैं ना, ठीक है ना, पैसों वाले काम होते हैं ना, हाई मतलब मनी वाले काम, डेवलप्ड कंट्रीज जिस तरीके कामों में इन्वॉल्व होते हैं, तो उसके लिए internationalfinancecorporation है। multilateralinvestmentguaranteeagency जो कि इंश्योर करता है लेंडर्स को, इन्वेस्टर्स को, अगर कोई पॉलिटिकल रिस्क हो जाए, वॉर जैसा। और एक है internationalcentreforsettlementofinvestmentdisputes। Investment disputes हो जाए तो उसमें आर्बिट्रेशन करता है ICSID। India इन पाँच में से चार का पार्ट है, ICSID का पार्ट इंडिया नहीं है। क्यों नहीं है, इसके बारे में हम आगे देखेंगे। तो बेसिकली जो World Bank Group है, ठीक है ना, इस ग्रुप में मेंबर नेशंस की सरकारें आती हैं, ठीक है, और अल्टीमेट डिसीजन मेकिंग कौन लेगा, ये मेंबर नेशंस लेंगे अपने अपने शेयर होल्डिंग पैटर्न के हिसाब से। World Bank Group का अपना बोर्ड ऑफ गवर्नर्स है, बोर्ड ऑफ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स है, जिसमें अपॉइंटमेंट इसके चार्टर के हिसाब से होती है। अगर आपको World Bank Group के अंदर एक बैंक बनना है तो देखिए सबसे पहले खास बात दोस्तों ये है कि अगर आपको IBRD का मेंबर बनना है, international bank for reconstruction and development का, तो आपका इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ज्वाइन करना जरूरी है। अगर आप IMF के मेंबर हो तभी आप IRD के, IBRD के मेंबर बन सकते हो, ऐसा लिखा है IBRD के आर्टिकल्स ऑफ एग्रीमेंट में। दूसरी चीज, अगर आपको internationalfinancecorporation का मेंबर बनना है, देखिए जो डेवलप्ड टाइप की कंट्रीज है ना, जिनके पास पैसा ज्यादा है, वो IDA का मेंबर नहीं बनना चाहेंगे। अगर आप प्रॉपर लॉजिक से देखो, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन गरीब देशों की मदद करता है। गरीब देशों की मदद करना, बहुत सारी कंट्रीज बोलेंगे, ट्रंप जैसा कोई लीडर आ जाए तो वो क्या बोलेगा, हमें क्या मतलब है, गरीब हो तो मरो, हमने तुम्हारा ठेका थोड़ी ना उठाया है। तो इस प्रकार की सोच को स्किप करने के लिए ये चीज रखी गई है कि भाई देखिए, अगर आप IDA के मेंबर है, IFC के मेंबर है और MIGA के मेंबर हैं, ठीक है ना, तो ही आप IBRD के मेंबर बन सकते हो। तो बेसिकली World Bank Group में ओवरऑल Membership आपकी होनी चाहिए। तो अगर आप internationalfinancecorporation का फायदा उठा रहे हो तो IBRD और IDA के अंदर जो आपका रोल है आप वो भी प्ले कर रहे हो। ये दोनों फायदे एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करना चाहिए। अगर आप फायदा उठा रहे हो World Bank Group से तो आप रिस्पॉन्सिबल भी होंगे बाकी चीजों के लिए। काफी अच्छी चीज है ये वर्ल्ड बैंक की Membership की बात की जाए। इनिशियली जब वर्ल्ड बैंक चार्टर साइन हुआ था, जिसको आप ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस का चार्टर भी बोलते हैं, 44 कंट्रीज ने इस पे साइन किया था, जिसमें इंडिया भी एक कंट्री थी। तो इंडिया ओरिजिनली मेंबर है IBRD का और IMF का। बाद में internationalfinancecorporation बना जब 1956 में, तो इंडिया उसका भी फाउंडिंग मेंबर था। IDA को भी इंडिया ने 1960 में ज्वाइन किया जब IDA बना। multilateralinvestmentguaranteeagency को बाद में ज्वाइन किया इंडिया ने जनवरी 1994 में। ICSID का मेंबर इंडिया नहीं है।
International centre for settlement of investment disputes को मेंबर इंडिया नहीं है। क्योंकि इंडिया का ऐसा बोलना है कि ICSID डेवलप्ड कंट्रीज को ज्यादा फेवर करता है, वेस्टर्न डेवलप्ड कंट्रीज जैसे कि यूरोप और यूएसए टाइप की कंट्रीज को ज्यादा मदद करता है। यहाँ के बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स इंडियन सरकार को ICSID में घसीट कर इंडियन सरकार के ऊपर कुछ क्लॉजेस लगा सकते हैं, ठीक है ना, कोई फाइन पेनाल्टी लगा सकते हैं और फिर इंडियन सरकार को फाइन पेनाल्टी भरनी पड़ेगी। अगर ICSID में आपको खींचा जाता है किसी इन्वेस्टमेंट डिस्प्यूट में या ट्रेड डिस्प्यूट में, तो आपके ऊपर उसका जो वर्डिक्ट है ना वो बाइंडिंग हो जाएगा। इसलिए इंडिया ने इसको ज्वाइन नहीं किया। इंडिया का साफ साफ बोलना है कि ICSID developed countries को ज्यादा फेवर करता है, डेवलपिंग कंट्रीज के अगेंस्ट जाता है। ICSID का जो भी वर्डिक्ट आएगा उस वर्डिक्ट के अगेंस्ट इंडियन कोर्ट में कुछ नहीं हो सकता। एक बार वो वर्डिक्ट आ गया तो उसके अगेंस्ट में जो आप अपील फाइल करोगे वो भी वही पैनल होगा जिसको वर्ल्ड बैंक का चेयरमैन अपॉइंट करता है। तो कहीं ना कहीं ये इंडिया को फेयर नहीं लगता, इसलिए international centre for settlement of investment disputes इसको इंडिया ने ज्वाइन नहीं किया। उसने बोला कि इंडियन गवर्नमेंट जिन एग्रीमेंट्स में इन्वॉल्व है, अगर इंडियन गवर्नमेंट के डिसीजन मेकिंग के बेसिस पे अगर आप इंडियन गवर्नमेंट को ICSID में खींचोगे तो सोवरेनिटी का वायलेशन है, प्लस यहाँ पे डेवलप्ड नेशंस के फेवर में काम होता है, इसलिए इंडिया ने इसको ज्वाइन नहीं किया। अगर आप देखो तो वर्ल्ड बैंक की मदद इंडिया को शुरू हुई 1349 में। पहली बार इंडियन रेलवेज को IBRD ने लोन दिया 1949 में, IFC ने पहली बार इंडिया को लोन दिया 1959 में, IDA ने पहली बार इंडिया को लोन दिया 1961 में। ठीक है भाई, बाद में देखिए तो 1950s में IBRD was India sole source of World Bank borrowings. 1950s में वर्ल्ड बैंक से अगर पैसा आता था इंडिया के पास तो केवल internationalbankforreconstructionanddevelopment से आता था। बाद में आप देखोगे चाइना वर्ल्ड बैंक को ज्वाइन करेगा 1980 में। अब इंटरनेशनलडेवलपमेंtassocation जो भी पैसा बांटता था इंडिया में उसका शेयर कम हो जाएगा, क्योंकि जब वर्ल्ड बैंक ज्वाइन करेगा 1980 में तो वर्ल्ड बैंक बोलेगा कि भाई IDA के रिसोर्सेज हमें भी मिल जाए, मतलब IDA में जो भी पैसा उधार में घुमाया जा रहा दुनिया में तो चाइना के प्रोजेक्ट्स को भी पैसा मिले, तो वो दिया गया। फिर भाई एशिया अफ्रीका के हालात खराब थे तो अफ्रीका में डेवलपमेंट के लिए भी IDA ने पैसा दिया। तब तक इंडिया के हालात थोड़े से बेटर हो रहे थे, तो इंडिया का जो पैसे का शेयर था जो कि इंटरनेशनलडेवलपमेंtassocation की तरफ से आता था वो थोड़ा कम हो गया। बाद में आप देखो तो concessional rate of funding India ने लेना थोड़ा कम कर लिया और नॉर्मल रेट ऑफ फंडिंग पे इंडिया ने वर्ल्ड बैंक से और IBRD से पैसा उठाना शुरू किया। 1991 के मैक्रो इकोनॉमिक क्राइसिस के बाद चीजें और बदलेंगी। वर्ल्ड बैंक और IMF India से बोलेंगे कि आप कुछ स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट्स करिए, अपनी इकोनॉमी को ओपन करिए। इंडिया अपनी इकोनॉमी को ओपन करेगा और फिर वर्ल्ड बैंक की तरफ से और मदद इंडिया के पास आनी शुरू होगी। अभी वर्ल्ड बैंक में इंडिया को एक ब्लेंड कंट्री माना गया। ब्लेंड कंट्री मतलब एक ऐसी कंट्री जो ट्रांजिशन में है। कहां से ट्रांजिशन में है? तो वो लोअर मिडिल इनकम से मिडिल इनकम के ट्रांजिशन में है। ठीक है भाई। और एक कंट्री, ब्लेंड कंट्री जो लोअर मिडिल इनकम से मिडिल इनकम के ट्रांजिशन में है, उसको लेंडिंग मिल सकती है इंटरनेशनल डेवलपमेंट इंस्टीट्यूशन से भी और IBRD से भी। 2015 से लेकर 2018 के बीच में वर्ल्ड बैंक ने लगभग 10.2 बिलियन डॉलर उधार पे दिया है इंडिया को, और World Bank Group ने बोला कि जो टोटल फंडिंग 2019 से लेकर 2022 की पीरियड में वर्ल्ड बैंक की तरफ से इंडिया को जाएगी वो होगी 25 से 30 बिलियन डॉलर। रिसेंटली अगर कुछ प्रोजेक्ट्स देखे जाएं जो कि वर्ल्ड बैंक की तरफ से इंडिया के पास आए हैं, तो वर्ल्ड बैंक ने 400 मिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट अप्रूव किया है जो कि इंडिया के एफर्ट्स को बढ़ाएगा for providing social assistance to poor and vulnerable households जो कोविड नाइनटीन से इंपैक्ट हुए। फिर चिराग इनिशिएटिव ऑफ छत्तीसगढ़, जिसका फुल फॉर्म है Chhattisgarh inclusive rural and accelerated agricultural growth project, ये भी वर्ल्ड बैंक फाइनेंस्ड है। Nagaland enhancing classroom teaching and resources project World Bank. Second dam improvement and rehabilitation project DRIP two in various states World Bank. तो ये सब वर्ल्ड बैंक के द्वारा दिए गए, आप कह सकते हो कि मदद है इंडिया। लेकिन समय समय पे वर्ल्ड बैंक पे Reforms की भी मांग रही। कहीं ना कहीं वर्ल्ड बैंक को बोला जाता है कि ये डेवलप्ड कंट्रीज और जो हाईली कैपिटलाइज्ड कंट्रीज हैं उनके प्रति झुकाव रखता है। कहीं ना कहीं वर्ल्ड बैंक वर्ल्ड कैपिटलिज्म को प्रमोट करता है, स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम को लाके। ये जो स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम के चलते जो Reforms हैं जो कि वर्ल्ड बैंक दुनिया भर में करने की कोशिश करता है, इससे केवल रिच कंट्रीज को फायदा होता है ऐसा बोला जाता है। जैसे कि जब इंडिया ने एलपीजी Reforms किए 1991 के, तो ऐसा बोला गया कि इसका फायदा ओवरऑल इंडिया में आया, लेकिन गरीबी और अमीरी के बीच का जो गैप है वो और बढ़ गया। इसको मैंने एनसीईआरटी में एक्सप्लेन किया है। जब एनसीईआरटी में इकोनॉमिक्स इलेवेंथ की किताब में मैंने आपसे लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन की बात की। अगर आपने एनसीईआरटी इलेवेंथ क्लास की इकोनॉमिक्स नहीं देखी है तो देखिए जाके मेरी playlist में जाइए, आपको एनसीईआरटी इलेवेंथ क्लास की इकोनॉमिक्स की playlist मिल जाएगी। तो कहीं ना कहीं World Bank free market economic policy को प्रमोट करता है और फ्री मार्केट इकोनॉमिक पॉलिसी को डेवलपिंग कंट्रीज के ऊपर इंपोज करने की कोशिश करता है, जिसके चलते रिच और पुअर के बीच में जो डिफरेंस है ना वो बढ़ता जाता है। और कहीं ना कहीं वर्ल्ड बैंक में Reforms की इसलिए भी डिमांड होती है क्योंकि इंडिया और चाइना जैसी इमर्जिंग पावर्स वर्ल्ड बैंक में ज्यादा शेयर होल्डरशिप मांग रहे हैं और उनको मिल नहीं रही है। तो इसका इंपैक्ट क्या निकल के आ रहा है कि चाइना जैसी countries Asia infrastructure investment bank बना रही है, जिसमें इंडिया जैसी कंट्रीज एक मेजर रोल प्ले कर रही हैं, और इससे आगे आने वाले समय में वर्ल्ड बैंक की जो इंपॉर्टेंस है वो कम हो सकती है, इसलिए वर्ल्ड बैंक को अपने आप को रिफॉर्म करने की जरूरत है। वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ दोनों को वॉशिंगटन कंसेंसस के लिए क्रिटिसाइज किया गया। वॉशिंगटन कंसेंसस क्या होता है? It is a collective term used for 10 economic policy prescriptions as a part of standard reform package promoted for crisis racked developing countries. भाई जब वॉशिंगटन कंसेंसस आया था 1944 में, उसके बाद तो भाई डेवलपिंग कंट्रीज को और वॉर की वजह से जो कंट्रीज डिस्ट्रॉय हो गई थी उनको सुधारने के लिए आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक ने दुनिया भर की कंट्रीज के ऊपर कुछ प्रॉपर कंडीशंस लगाए थे। ये बोला था कि हम आपको लोन तब देंगे जब आप हमारी इन शर्तों को मानोगे, और ये शर्तें कहीं ना कहीं बिग कॉर्पोरेशंस और डेवलप्ड कंट्रीज की आप कह सकते हो इम्प्रॉपर तरीके से या डिस्क्रिमिनेटरी तरीके से मदद करती है। फिर वर्ल्ड बैंक को इसलिए भी क्रिटिसाइज किया जाता है कि ये इन्वायरमेंटल और सोशल इंपैक्ट ऑफ प्रोजेक्ट्स को नहीं देखते हैं। तो नो डाउट अभी के लिए जो दुनिया में वर्ल्ड बैंक की इमेज है, नो डाउट अच्छी इमेज है भाई, कहीं ना कहीं बहुत सारे डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स को इंडिया में वर्ल्ड बैंक फाइनेंस करता है। बट चेंजिंग वर्ल्ड ऑर्डर के साथ वर्ल्ड बैंक में भी Reforms लाने की जरूरत है। इनफैक्ट सिर्फ वर्ल्ड बैंक में नहीं, वर्ल्ड बैंक हो, चाहे आईएमएफ हो, चाहे यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे सिक्योरिटी काउंसिल हो, हर जगह Reforms लाने की जरूरत है। लेकिन इन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में जो ताकतवर कंट्रीज बैठी है ना, उनसे अपनी ताकत छोड़ी नहीं जा रही है। इसलिए आगे आने वाले समय में रिफॉर्म आएंगे, कब आएंगे, कितनी जल्दी आएंगे, ये देखने में भी समय लगेगा। तो ये था वर्ल्ड बैंक के बारे में पूरा एनालिसिस। I hope आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अपने व्यू पॉइंट दीजिएगा कमेंट बॉक्स में और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर दें जिसको भी आपको लगता है कि वीडियो मदद कर सकती है। Good bye.